दोस्तों, अगर आप तरह तरह की चीज़ें ट्राई करके थक चुके हैं, लेकिन फिर भी आपके बाल झड़ना बंद नहीं हो रहे हैं, बाल हमारे लंबे, काले, घने नहीं हो रहे हैं, तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा मैजिकल hair oil शेयर करने वाली हूँ, जो आपके बालों से जुड़ी हर समस्या को सॉल्व कर देगा। तो दोस्तों, आज हम बहुत ही कम और घर की ही चीज़ों से ऑयल बनाने वाले हैं। इससे बाल आपके झड़ना कम हो जाएंगे और नए बाल आने में मदद मिलेगी। तो मैजिकल ऑयल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं दो प्याज। तो ये प्याज जो है वो लाल वाले होने चाहिए दोस्तों, सफ़ेद वाले प्याज आपको नहीं लेना है, क्योंकि लाल वाले प्याज में सल्फ़र और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होते हैं, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं और इसी वजह से हमारे बाल मजबूत होते हैं और बालों का झड़ना कम होता है। तो सबसे पहले हम प्याज का छिलका उतार लेंगे और फिर रफली चॉप कर लेंगे। प्याज को छीलने के बाद एक बार इसे साफ़ पानी से हम वॉश कर देंगे। अब मैं प्याज को बिल्कुल रफली चॉप करूँगी। रफली चॉप इसीलिए क्योंकि हमें इसे ग्राइंडर में डाल के इसका पेस्ट बना लेना है। और अगर आप ग्राइंडिंग जार में नहीं डालना चाहते हैं तो आप ग्रेटर की मदद से इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। हमें बेसिकली प्याज का रस निकालना है दोस्तों। तो प्याज का रस जो होता है वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो आज मैं आपके साथ में जो ऑयल शेयर कर रही हूँ, अगर आप उसे रेगुलरली लगाते हैं तो खुद ब खुद आपको फ़र्क पता लगने लगेगा। आपको खुद ही फील होने लगेगा कि आपके बाल कितने मजबूत हो गए हैं और आपको इसका रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो प्याज को मैंने यहाँ पे रफली चॉप करके ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है। अब इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब ध्यान रहे बिल्कुल भी इसे पानी नहीं डालना है, बिना पानी के आपको इसे ग्राइंड करना है। तो ग्राइंड करके होने के बाद हम इसे छान लेंगे स्ट्रेनर की मदद से और इसका जितना भी जूस है पूरा हमें निकाल लेना है। दोस्तों, अगर आपको गंजेपन की शिकायत है तो इस ऑयल को ज़रूर के ज़रूर लगाएं। तो अब हम इन्हें छान लेंगे बारी बारी से, क्योंकि पूरा एक साथ स्ट्रेनर में नहीं आएगा और हमें मैक्सिमम जूस जो है इससे निकालना है। तो इसीलिए मैं बारी बारी से इसमें डालूंगी और मैक्सिमम प्रेस करते हुए इसका जूस निकालूंगी। दोस्तों, इस Onion Oil को लगाने के बाद हमारे बालों में स्मूथनेस और शाइन आती है और यकीन मानिए इस Onion Oil को लगाने के बाद आप बाकी सारे ऑयल लगाना छोड़ देंगे और आप सिर्फ इससे ही यूज़ करेंगे। और दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आपने एक ही बार ऑयल लगा लिया छोड़ दिया, आपको इसे रेगुलर करना है, रेगुलर अप्लाई करना है। आपको हफ्ते में तीन या दो बार तो करना ही करना है। इसे कैसे अप्लाई किया जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगी। दोस्तों, आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं एक हफ्ते तक। एक हफ्ते तक ये ख़राब नहीं होता है। एक हफ्ते के से ज़्यादा आप ना रखें इसे, वरना इसमें स्मेल आने लगेगी। तो सारा जूस जो है अनियन का निकल चुका है।
और इस Onion जूस को हमें कांच की बॉटल में निकाल के रखना है, क्योंकि कांच में शेल्फ लाइफ काफ़ी लंबी होती है। आपको इस बॉटल को रख देना है फ्रिज में, एक हफ्ते तक आराम से ये चल जाएगा, ख़राब नहीं होगा बिल्कुल भी। तो देखिए इतनी क्वांटिटी में हमने अनियन का जूस जो है वो बना लिया है, बिल्कुल फ्रेश है और घर में ही बना हुआ है, एकदम ओरिजिनल है। और अभी मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया है और मैं यहाँ पे लूँगी दो चम्मच जो अभी हमने बनाया था Onion जूस वो। और इसमें आप कोई भी तेल मिला सकते हैं, आप चाहे तो ऑलिव ऑयल मिला सकते हैं, कोकोनट तेल जो सभी के घर में होता है वो मिला सकते हैं, आलमंड ऑयल मिला सकते हैं, सरसों का तेल, जो भी आप तेल इस्तेमाल करना चाहेंगे वो आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नारियल का तेल ले रही हूँ जो सभी के घर में अवेलेबल होता है। तो जितना मैंने अनियन का जूस लिया है दो चम्मच, उतना ही मैं नारियल का तेल भी ले रही हूँ दो चम्मच। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अगर आपको अनियन की स्मेल पसंद नहीं है, प्याज की स्मेल आपको अच्छी नहीं लगती, तो आप कोई भी इसेंशियल ऑयल इसमें डाल सकते हैं। बस आपको एक ड्रॉप ही इसेंशियल ऑयल का यूज़ करना है, इससे कि सारी जो प्याज की स्मेल है वो हट जाएगी। दोस्तों अब आपको स्कैल्प पर अच्छी तरह लगाना है और लगाकर कम से कम आपको एक घंटा रखना ही रखना है, या फिर और अच्छा होगा अगर आप इसे ओवरनाइट रखें तो। जितना ज़्यादा देर आप इसे रखेंगे अपने स्कैल्प पे उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा और उतना ही ज़्यादा ये फ़ायदा करेगा। आप इसे इस तरीके से सर्कुलर मोशन में अपने बालों पे लगाएं, आपके बाल जो हैं वो लंबे, घने और मजबूत होंगे। अगर आपको प्री मैच्योर ग्रेइंग की शिकायत है तो वो भी इसके इस्तेमाल से दूर हो जाएगी। इस Onion Oil को अपने स्कैल्प पे इस तरीके से लगाएं, हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में आपको मसाज करना है। दोस्तों सर्कुलर मोशन में मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, फास्ट होता है, जिससे कि नए बाल आने में मदद मिलती है। इसे लगाकर आपको कम से कम एक घंटा ज़रूर रखना है। अगर आप रात भर रखें तो और भी अच्छा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्याज का तेल जो है वो सफ़ेद बालों को काला करने में मदद करता है। प्री मैच्योर ग्रेइंग जो होती है ना, उसको, उसमें ये बहुत ही मददगार साबित होगा। दोस्तों इस हर्बल ऑयल को आप ज़रूर बनाएं घर पे, हंड्रेड परसेंट आपको इससे फ़ायदा होगा। आप भी इसे इस्तेमाल कीजिए इस ऑयल को और अपने प्रियजनों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी इससे फ़ायदा हो।
कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। सब्सक्राइब की जो बगल में बेल आइकन है उसको प्रेस करके आपको सिलेक्ट करना है ऑल का ऑप्शन, जिससे कि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचेंगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना रखिए ध्यान, फैमिली वालों का ध्यान रखिए, जरूरत पड़ने पर ही बाहर निकलिए वरना घर पे ही रहे। और मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।